नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। मैं nikhil soni आप सभी का एक बार फिर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो कल तक हमने देखा था कुल अपने शायद तीन तीन नौ नौ tense का हमने हेल्पिंग वर्ब क्रिएट कर लिया था और आज हम बात करने वाले थे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस की। तो चलो बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं। Ten present perfect continuous tense. शायद हमने इसको एक बारी ब्रेक रखा था कि हम इसको बाद में पढ़ेंगे और इसका समय अभी आ गया है, हम अभी इसी को पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, मैं इसको पढ़ाने के लिए एक hindi का शब्द, एक hindi का वाक्य यूज़ करना चाहूँगा। मैं एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ। तो दोस्तों देखना, जब मैंने कहा, हम जब हम इस सेंटेंस इस tense को पढ़ते हैं प्रेजेंट परफेक्ट, तो आपको पता लगता है कि यहाँ पे एक tense तो है प्रेजेंट का परफेक्ट और दूसरा tense है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो वहीं देखिए इस, इस एग्जांपल में देखिए, मैं पढ़ा रहा हूँ। एक बार आप जो मैंने अंडरलाइन किया है वो ही उतना उतना पार्ट पढ़ना, मैं पढ़ा रहा हूँ, तो शायद आपकी कहानी समझ में आ रही है कि ये कौन सा tense है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। पर जब हमने इसमें समय भी ऐड कर दिया कि मैं कब से पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, कब से पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे से, तो इसी बात को हम कहने के लिए हम कहते हैं ये क्या है, ये है अपना परफेक्ट और ये जो बचा हुआ पार्ट था कंटिन्यूस। अब देखना दोस्तों, मैं इसी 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 कंसेप्ट को मैं आपको बताना चाहूँगा अब कहाँ, टाइम लाइन पे, क्योंकि देखो मैं दो बात लिखता हूँ कि एक था टाइम और दूसरा था tense, एक था टाइम दूसरा था tense. तो इसको समझने के लिए मैंने आपको एक क्वेश्चन पहले भी शायद दिया होगा कि आखिर टाइम क्या होता है और tense क्या होता है। तो बात आती है कि टाइम क्या होता है और tense क्या होता है। तो दोस्तों देखिए, इसका मैं लिखने के लिए कहता हूँ स्टेट ऑफ चेंज। मैंने लिखा स्टेट ऑफ चेंज। शायद आपको ये डेफिनेशन समझ में नहीं आई होगी स्टेट ऑफ चेंज। इसको समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि आप एक कमरे में बंद हो, चारों तरफ से विंडोज़ जो गेट है क्लोज किए गए हैं, अंदर बढ़िया एसी लगी हुई है, बाहर से ना ही कोई सनलाइट आ रही है, ना ही कोई हमें समय का पता लग रहा है। बाहर से देखने पे मौसम का बिल्कुल भी अनुमान नहीं हो रहा। तो क्या अंदर बैठे बैठे को आपको समय का पता लगेगा? ना ही आपको सनलाइट दिख रही है, ना ही आपको बाहर का कोई वेदर दिख रहा है। अंदर मस्त एसी लगी है, बढ़िया वेंटिलेशन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या आपको समय का पता लगेगा? शायद आप कहना चाहते हो नहीं सर, जब हम सनलाइट को नहीं देख पाएंगे तो हमें समय का पता नहीं लगेगा।
पर नहीं, आपको यहाँ समय का पता लगेगा। कैसे पता लगेगा? जब आपकी बॉडी आपसे क्या एनर्जी एग्जॉस्ट करेगी, आपसे पानी मांगेगी, आपसे खाना मांगेगी, तो आपको फील होगा कि समय बीत रहा है। जैसे जैसे हमने देखा कि हम जब भी कोई काम करें या ना करें, हम वेले बैठे रहें तो भी हमें क्या है, भूख लगने लगती है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि समय है किसी के लिए रुकता नहीं है, क्योंकि जो बदलाव है वो लगातार होते रहते हैं, चाहे आप कुछ काम करो या ना करो। तो जो चेंज है उस चेंज को क्या कहते हैं हम, change of state of change को, मतलब जो बदलाव हो रहे हैं वो क्या है, एक तरह से हमें समय को बता रहे हैं कि समय निकल रहा है। अब बात आती है कि tense क्या होते हैं। अब देखिए जो बदलाव हो रहा है, जो बदलाव हो रहा है वो क्या है, समय है। और उस समय के किसी एक पॉइंट को बताने के लिए, किसको, इस समय के एक पॉइंट को बताने के लिए हम क्या कहते हैं, किसका यूज़ करते हैं, tense का। देखिए दोस्तों, मैंने कहा टाइम क्या है, स्टेट ऑफ चेंज, मतलब जो बदलाव हो रहा है लगातार उसे हम आ, उसे हम टाइम से डिनोट कर पाएंगे। और उस समय के, उस टाइम के एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जो एक्शन हो रही है उसको बताने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, tense का। तो tense क्या हुआ, समय के उस एक पॉइंट को बताने के लिए हम जिन वर्ड्स, जिन शब्दों का यूज़, जिन वाक्यों का यूज़ करते हैं उन्हें हम tense कहते हैं। ठीक है, अब देखिए इनकी परिभाषा, इनकी डेफिनेशन ढंग से समझते हैं। वर्ब वर्ब का एक ऐसा हिस्सा, सॉरी वर्ब नहीं होता, ये क्या होता है, वर्ब। वर्ब का एक ऐसा हिस्सा, वर्ब का एक ऐसा हिस्सा इन सेंस वर्ब का एक ऐसा फॉर्मेट जो हमें एक्शन के बारे में जानकारी देता है। वर्ब का एक ऐसा हिस्सा जो हमें एक्शन, मतलब जो भी काम हो रहा है उस काम के बारे में हमें जानकारी देता है, और वो जानकारी समय के किस पर्टिकुलर हिस्से पे हो रही है, समय के किस समय के किस पर्टिकुलर हिस्से पे, मतलब जो एक्शन हम कर रहे हैं वो कौन से समय पे हो रहा है, समय के किस पॉइंट पे हो रहा है, उस पॉइंट को बताने के लिए हम जब वर्ब का कुछ अलग अलग फॉर्मेट्स यूज़ करते हैं उसी से हमें पता लगता है कि हम यहाँ पे tense का यूज़ कर रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, मैं आपको ये सारी बातें एक टाइम लाइन पे समझाना चाहूँगा कि ये सब कुछ कैसे वर्क करता है। कौन सा tense? परफेक्ट कंटिन्यूस, इसलिए मैंने इसको आखिर में छोड़ा था। ये मैंने एक टाइम लाइन ड्रॉ की। कौन सी टाइम लाइन? जिस पे हम क्या करेंगे, इस बारी टाइम को डिनोट करेंगे। क्या मैं कह सकता हूँ अभी के लिए सात बजे हैं, सात पी एम, और उससे पहले मैं कहूँ एक घंटे पहले क्या समय था, सिक्स पी एम। क्या ये एक पॉइंट है समय का? मैंने कहा ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की ये क्या है, टाइम लाइन है, इस पे हम टाइम को डिनोट करने वाले हैं। और इस पॉइंट को जब मैंने बताने की कोशिश की तो क्या ये tense का हिस्सा हुआ? Very good. और इस पॉइंट को बताने की कोशिश की तो ये भी tense का हिस्सा हुआ। और जब मैं इस एक्शन की बात कर रहा हूँ, इस एक्शन की बात कर रहा हूँ कि ये जो हिस्सा है समय का, इस हिस्से को मैं कहना चाहूँ तो ये क्या है, परफेक्ट। कि ये जो हिस्सा है पिछले एक घंटे का, जो छः से लेकर सात बजे तक की बात थी, मैंने एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, तो ये एक घंटा, इस घंटे को मैंने कहा परफेक्ट। शायद आपको परफेक्ट के कुछ मीनिंग तैयार कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, आप मेरे साथ साथ मैं परफेक्ट के तीन मीनिंग तैयार करूंगा और विद एग्जांपल आपको अच्छे से समझाऊंगा। अब होता क्या है, जब आप क्या करते हो, यार गर्मी बहुत हो रखी है यार आज, जब आप क्या करते हो, अपने शीशे के सामने खड़े होते हैं और अपने जुल्फ़ों को संवारते हो। कहाँ जाने के लिए? जहाँ भी जाने के लिए। आप क्या करते हो, शीशे के सामने खड़े हुए, सजना है मुझे सजना के लिए सजना है मुझे। <laughs> रुको रुको रुको, बहुत भयंकर हो रहे हो। तो कहानी को समझिए, आपने शीशे के सामने खड़े हुए और आपने अपने जुल्फ़ों को अच्छे से संवारा, और आप मेरे को ये बताइए कि आप उस शीशे के आगे से कब हटोगे? शायद आपको समझ में आ रही है बातें। शीशे के आगे से कब हटोगे? उस मिरर के आगे से आप कब हटना चाहोगे? जब आप, पहला मैंने मीनिंग तैयार किया कि काम क्या हो जाए, कंप्लीट। मतलब जो आपका काम है बाल संवारने का, वो परफेक्ट मतलब कंप्लीट हो जाए। वो काम अगर पूरा हो गया है तभी तो आप हटोगे ना। उस शीशे के आगे से हट, उस मिरर के आगे से हटने का एक ही मतलब हुआ कि अब आपको ज़्यादा हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है। जितना हाथ करके हाथ लगा के अपने को सेट करना था उतने हमने सेट कर लिए हैं बाल। ठीक है दोस्तों, तो बात हुई कि पहला पॉइंट मैंने निकाला कि परफेक्ट वो होता है जो काम कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तभी आप कहते हो ना कि now it's perfect. जो आपको दिख रहा है वो क्या है, परफेक्ट है, कि आपने वो काम कंप्लीट किया तभी आपके मुंह से निकलेगा ना परफेक्ट। इसी के लिए मैं एक और एग्जांपल दे रहा हूँ। मोस्ट ऑफ लोगों को बस एक ही डिश बनानी आती है, वो है मैगी। चाहे आजकल लड़कियाँ हों चाहे लड़के हों, कोई फ़र्क <laughs> नहीं पड़ता। मैगी और चाय के अलावा इनको कुछ नहीं आता। तो मैं मैगी की बात करता हूँ। आप मैगी बना रहे हो, मैगी बनाने की प्रोसेस पूरी हुई, आपने टेस्ट करना स्टार्ट किया। जब आपने टेस्ट किया तभी आपने कहा परफेक्ट। मतलब जो प्रोसेस आपने मैगी बनाई है, जो प्रोसेस हुई है मैगी बनाने में, वो प्रोसेस पहली बार कंप्लीट हुई तभी आपने कहा होगा परफेक्ट, या बनते बनते ही कह दिया परफेक्ट। ऐसा नहीं होगा। बहुत भयंकर लोग होंगे, खतरनाक लोग होंगे जो उसके अरोमा को स्मेल करके आप बता सकते हैं कि परफेक्ट है। बट हम क्या कहते हैं, जब तक प्रोसेस कंप्लीट ना हो तब तक हम उसे परफेक्ट नहीं कह सकते। बात समझ में आ रही है? फिर दूसरा मीनिंग मैंने तैयार किया, इफेक्ट can be seen या फेल्ट। अब देखिए दोस्तों, अभी अभी मैंने एक गिलास चाय पी, ठीक है, फिर थोड़ी देर पहले एक और कप चाय का, थोड़ी देर बाद ही चाय पीने के थोड़े देर ही बाद एक और कप चाय का मिला मुझे और कहा सर चाय पी लो। तो मैं उसे क्या कहूँगा, नहीं नहीं मैंने अभी चाय पी है।
भाई मेरे अकॉर्डिंग बताओ, आप तो कटक जाओगे, आप तो खतरनाक लोग हो। मेरे अकॉर्डिंग क्या है, क्या मैं उसे मना करूंगा? नहीं नहीं, बस भैया मैंने अभी चाय पी ली है। आप जहाँ कभी जाते हो और बस बस चाय ना बनाइए, बस पी के आया। हाँ, तो आप क्या कहना चाहते हो कि जो चाय आपने पी है वो अभी भी आपके पेट में है, मतलब आपके स्टमक में है, आप उसके इफेक्ट को आप अच्छे से फील कर पा रहे हो, आप उसके इफेक्ट को अच्छे से महसूस कर पा रहे हो कि अभी भी चाय चाय का जो प्रभाव अपने ऊपर है वो अभी भी है, आलस दूर हो चुका है। तो क्या effect can be seen और फेल्ट, क्या उसके इफेक्ट को आपने फील कर पाया? फिर उसके बाद मैंने एक और पॉइंट बनाया, no scope of no scope of मैंने लिखा नो स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट, मतलब वहाँ पे अब इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है और ना ही आप इम्प्रूवमेंट कर पाते। मैंने इसकी दो मीनिंग निकाले हैं, नो स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट के दो मीनिंग है, ना ही आपको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, ना ही आप इम्प्रूवमेंट करना चाहते और ना ही आप कर पाएंगे। कैसे? आपने कब कहा उस मैगी को परफेक्ट? जब आपने उसको टेस्ट किया, मतलब वो वो क्या है, सबसे सबसे बेस्ट इन सेंस कि अभी क्या है, अभी के लिए वो मैगी क्या है, बहुत सही है। उसके बाद हम बात करेंगे कि जब आप मिरर के आगे से हटे, कब हटे, काम कंप्लीट हुआ, और क्या अब उस पर फिर से हाथ लगाने की ज़रूरत है? नहीं, वो अभी परफेक्ट हो चुका है, अब वहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। पहली बात तो हमें ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात मैंने कही आप कर भी नहीं सकते, कर भी नहीं सकते इन सेंस कि जो चाय मैंने पी है क्या उस प्रोसेस की उस प्रोसेस में हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं? नहीं सर, चाय पीने के प्रोसेस पूरा हो गया, आप उस प्रोसेस में इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकते। मैगी बनाई थी हमने, वो प्रोसेस थी, पानी को उबाला, उसमें नमक डाला, थोड़ा और मसाला जो भी आप डालते हो वो डाल के आपने उसको उबाला और पाँच मिनट में मैगी तैयार। क्या उस प्रोसेस को बदल सकते हो आप? भले ही स्वादानुसार उस पर नमक और लगा सकते हो, पर उस बनाई हुई प्रोसेस को क्या आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हो? नहीं। ठीक है, कहानी आपके समझ में आ रही है। परफेक्ट के हमने कितने मीनिंग निकाले? तीन। मतलब इस हिस्से का काम कंप्लीट हो गया, एक घंटे से मैं पढ़ा रहा हूँ, पिछले एक घंटे का काम कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो गया और इफेक्ट अभी भी फील हो रहा है, पसीने पसीने हो रखे हैं। कहानी समझ में आई। उसके बाद बात आ रही है कौन सी, कि एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, मतलब इस पॉइंट पे अगर हम देखें तो इस पॉइंट का काम क्या है, अभी भी अभी भी क्या है, गोइंग। इस हिस्से का काम क्या है, अभी भी गोइंग गोइंग ऑन, मतलब अभी भी काम जारी है, अभी भी काम जारी है, काम रुका नहीं है। तो क्या इस दोनों बातों को मैं एक एक डेफिनेशन में बदल सकता हूं? देखना, मैंने एक डेफिनेशन बनाई, The part of an action is completed, the part of an action is completed, मतलब ये जो एक्शन थी ये कंप्लीट हुई ना, ये एक्शन कंप्लीट हुई, and rest is going on. और जो बचे हुई पार्ट है, जो बचा हुआ पार्ट था वो क्या था, ये अभी भी गोइंग ऑन का मतलब चल रहा है, मतलब गोइंग ऑन का मतलब है चल रहा है। तो कुछ हिस्सा तो हमने कंप्लीट कर लिया और कुछ हिस्सा अभी भी गोइंग ऑन है, कुछ हिस्सा अभी भी चल रहा है। तो इस इस तरह के tense को हम कहते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस। बात समझ में आई? एक बार आप पॉज करके लिख सकते हो, मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ आपके लिए। कहानी बड़ी खूबसूरत होने वाली है दोस्तों, आप बने रहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हम बहुत ही बेसिक बातें बता रहे हैं और ये आपको आती है, फिर भी आप एक बार ज़रूर देखिए ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए। और मैं आपको वादा करता हूँ कि इतना ऊपर तक आपको ले जाएंगे कि आप आपको पता ही नहीं लगेगा कि कब हम चलने चलते चलते कब हम चलते चलते दौड़ना सीख गए। ठीक है, अगर आप यूं ही दौड़ने चलोगे तो ज़रूर गिरोगे। और एक अच्छे टीचर की खास बात होती है कि वो आपको पहले चलना सिखाता है और फिर धीरे धीरे आपको दौड़ने में आपकी मदद करता है। तो हम अभी बहुत बेसिक बातें कर रहे हैं, शायद आपको मैंने परफेक्ट कंटिन्यूस की डेफिनेशन समझाई और पूरे टाइम लाइन पे बहुत अच्छे से समझाई। परफेक्ट के मैंने तीन मीनिंग क्रिएट किए, पहला एक्शन कंप्लीट हुआ, दूसरा नो स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट या फिर कह सकते हो इफेक्ट can be seen और फेल्ट, और क्या है, और क्या था लास्ट वाला, yes, no scope of improvement. तीन पॉइंट हमने क्लियर क्रिएट किए। अब बात करते हैं हम परफेक्ट कंटिन्यूस में कि आखिर हेल्पिंग वर्ब कैसे यूज़ करने वाले हैं। एक बारी मैं आपको हेल्पिंग वर्ब से पहले एक बार फिर से वो सेंटेंस लिखता हूँ जहाँ हमें कंफ्यूजन होती है। मैं एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ। एक बारी मैं आपको हेल्पिंग वर्ब बाद में बताऊंगा। पहले हमने सीखा कि एक घंटे से मतलब हमें कुछ काम कंप्लीट मिलेगा, कुछ काम कंटिन्यू मिलेगा, मतलब अभी भी हो रहा होगा। पर घूम फिर के बात आती है कि इस से का हम क्या करें। सबसे बड़ी समस्या इस से की आती है। इस से को समझने के लिए हम किन का यूज़ करते हैं, सिंस या फोर का। किनका? सिंस या फोर का। मतलब जब हमें समय के साथ हम लगाते हैं से, मैं दो घंटे से पढ़ा रहा हूँ, मैं दो हज़ार पंद्रह से पढ़ा रहा हूँ, पिछले तीन दिनों से मैं मैं पढ़ा रहा हूँ। ये जो से है ना, इस से को बताने के लिए हम यूज़ करते हैं इंग्लिश में सिंस और फोर का। यहाँ बात समझ में आई। और इसी सिंस और फोर को बताने के लिए, इसी सिंस और फोर को बताने के लिए हम तीन तरह से इसको बताते हैं। पहला हमें कोई वर्ड के थ्रू बताते हैं, दूसरा हमें क्या मिलता है, कोई भी फ्रेज, और तीसरा हमें कोई भी सेंटेंस। कितने तरह से हम सिंस और फोर को बताएंगे? या तो हमें कोई वर्ड मिलेगा, या कोई फ्रेज मिलेगा, या हमें कोई सेंटेंस मिलेगा सिंस और फोर के साथ। तो यहाँ तक बात क्लियर है। अब हम देखते हैं क्या यूज ऑफ सिंस और फोर। और use of since and for पे मैंने एक बहुत अच्छे से दो वीडियोस बनाई है, अगर आप चाहते हो तो उनको भी देख सकते हो, और मैं अभी भी क्लियर करके चलूँगा, वो कोई बात नहीं है। और अगर आप उस प्रैक्टिस सेट को देखना चाहते हो आप वहाँ देख सकते हो। एक बार मैं इसको रफ कर देता हूँ, मेरे को थोड़ी जगह चाहिएगी। यहाँ बात समझ में आई कि मैं मैंने कहा कि एक घंटे अपना क्या हुआ परफेक्ट काम, और जो मैं पढ़ा रहा हूँ कंटिन्यू है तो अपना परफेक्ट कंटिन्यू हुआ। पर इस से को बताने के लिए हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं सिंस और फोर। और ये बड़ी समस्या करते हैं आपको कि कहाँ सिंस का यूज़ आना चाहिए, कहाँ फोर का यूज़ आना चाहिए। इसको समझाने के लिए मैं एक बारी फिर आपके लिए कुछ पॉइंट्स तैयार करता हूँ, आप तसल्ली से देखना, मेरे साथ बने रह के। हेडिंग मैंने डाली uses of since and for. क्या हेडिंग डाली मैंने? Uses of since and for. सबसे पहले बात करेंगे हम किसकी? सबसे पहले मैं बात करता हूं सिंस की। सिंस को बताने के लिए मैंने कहा हमें क्या मिलेगा? Point of time. क्या मिलेगा? Point of time. हमें समय का एक पर्टिकुलर हिस्सा मिलेगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट मिलेगा, तभी हम सिंस का यूज़ करेंगे। और इसी पॉइंट ऑफ टाइम को समझाने के लिए मैं कह सकता हूँ, आपने hindi में आज तक पढ़ा होगा, इंग्लिश में हम कहते हैं उसे स्पेसिफिक टाइम मिलेगा आपको, और आपने hindi में रटा होगा निश्चित। मेरा hindi बताने का कोई मकसद नहीं है, मैं, मैंने आपको इंग्लिश सिखानी है। इंग्लिश में हम उसे क्या बोलते हैं? Specific time. और आगे हर बारी मैं स्पेसिफिक टाइम ही बता के चलूँगा, तो उसके लिए एक बारी मैं hindi को रफ कर देता हूँ। बात हुई अपनी स्पेसिफिक टाइम। कैसे स्पेसिफिक टाइम हमें क्या मिल सकता है? कोई भी डे, डेट, month, year and क्या सीजन। कहानी समझ में आ रही है दोस्तों? हमें क्या है पर्टिकुलर, या तो कोई डेट, या तो हमें कोई डे मिलेगा, या हमें कोई डेट मिलेगी, या हमें कोई मंथ मिलेगा, या हमें कोई ईयर मिलेगा। हमें पर्टिकुलर ईयर के बारे में बताया जाएगा। जैसे देखना एग्जाम्पल है सिंस मंडे, मैंने लिखा since Monday, since two thousand two. Actually आपको ईयर ना देके आपको पर्टिकुलर ईयर बताया जाएगा कौन सा ईयर है। हमें पॉइंट ऑफ टाइम और उस टाइम को स्पेसिफाई किया जाएगा कि कौन सा समय है। अब डेट जैसे मान लो since twenty third June two thousand two. कहानी समझ में आ रही है कि आपको पर्टिकुलर डेट दे, दी जा सकती है। आपको ये वर्ड नहीं मिलेंगे, आपको इनके नेम मिलेंगे। जैसे कोई सीजन का मतलब सिंस मानसून, बात समझ में आ रही है? ठीक है, ऐसे आप कितने भी एग्जाम्पल लिख सकते हो, पर मैंने समझाने के लिए दो एग्जाम्पल लिखे हैं। आगे चलते हैं पॉइंट नंबर टू। देखिए जब आप बताते हो पार्ट्स ऑफ डे, क्या बताते हो? Parts of day. Day के भी अलग अलग पार्ट होते हैं, जैसे कि मॉर्निंग, नून, आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट। और इनको बताने के लिए आप उसके पहले क्या लगाते हो? Since. Since morning, since evening. कहानी आपको समझ में आई होगी। पॉइंट नंबर तीन मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं, जिसमें आप क्या करोगे, क्या करोगे आप? वेरी गुड, क्या करने वाले हो? Stage of life. क्या करने वाले हो? स्टेज ऑफ लाइफ, मतलब लाइफ के भी कुछ हिस्से आपको फिलोसफी ने बताए होंगे। क्या लाइफ के कुछ हिस्से आपको फिलोसफी ने बताए होंगे, और उस हिस्सों को जैसे कि since childhood, since childhood, since adulthood, बात समझ में, सिंस टीनेज, कहानी आपको समझ में आ रही होगी। ठीक, कुछ हिस्से हैं जो कि आपको फिलोसफी ने बताई हैं लाइफ के, उस स्टेज को हम क्या कहेंगे, उसके पहले हम सिंस का यूज करना चाहेंगे। और लास्ट में अपनी बात आती है किसके बारे में, any event, name of event, या कोई इवेंट या कोई ओकेजन बोल सकते हो आप। ठीक है, ओकेजन जैसे कि since Diwali, since his wedding, कहानी समझ में आ रही है आपको? सिंस का यूज़ कहाँ मैंने बताया आपको। सबसे पहले पॉइंट ऑफ टाइम दिया जाएगा, एक लंबा सारा टाइम नहीं दे के एक पॉइंट ऑफ टाइम ही दिया जाएगा। जैसे कि आपको कोई डे दे देगा, जैसे Monday, Sunday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, कोई भी डेट दे सकता है, कोई भी मंथ, जैसे कि अक्टूबर, सितंबर, ठीक है। जैसे ईयर मतलब ईयर मतलब दो हज़ार दो, जैसे मैंने लिखा सिंस दो हज़ार दो। सीजन मतलब सिंस मानसून। अब देखो पार्ट्स ऑफ डे, जैसे कि सिंस मॉर्निंग, सिंस इवनिंग। फिर मैंने बात की stage of life, since childhood, since event, sorry since childhood, since since adulthood. फिर बात आई अपनी नेम ऑफ इवेंट कि हम कोई भी इवेंट या किसी भी ओकेजन के पहले हम सिंस का यूज़ करेंगे। एक बार आप सिंस के यूज़ को लिखो, फिर आगे चलते हैं। शायद आपने यहाँ तक लिख लिया होगा या फिर पॉज करके आप लिख सकते हो। और जो ये मैंने पॉइंट ऑफ टाइम लिखवाया है ना आपको सिंस का, इसके लिए आप इसको एक हैशटैग लगा के उसके पहले लिखना स्टार्टिंग पॉइंट। हमें क्या मिलता है, हमें हर बारी स्टार्टिंग पॉइंट। ये जो पॉइंट ऑफ टाइम है ना, इसको हम स्टार्टिंग पॉइंट भी बोल सकते हैं। ये जो पॉइंट ऑफ टाइम मिलता है, ये क्या मिलता है, स्टार्टिंग पॉइंट। अब हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, फोर के बारे में। फोर क्या है देखना, इसको बताने के लिए मैं कहूँगा आपको क्या मिलने वाला है, पीरियड ऑफ। जहां मैंने सिंस के लिए यूज़ किया था पॉइंट ऑफ टाइम, वहीं मैंने अभी क्या यूज़ किया है, period of time. Period of time मतलब एक ऐसा समय मिलेगा जो क्या है, एक ड्यूरेशन है, एक लंबा सा समय है, जैसे दो साल, पिछले दो साल, तीन दिन। बात समझ में आ रही है आपके? आपको कोई स्पेसिफिक डेट या डे नहीं मिलने वाला, इस बारी क्या मिलने वाला है, पीरियड ऑफ टाइम। दो तीन दिनों को हमने ग्रुप बना के डाल दिया। जैसे कि देखो, पहले सबसे पहले हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले मैंने लिखा यहाँ आपको मिलेगा इनडेफिनिट टाइम। इनडेफिनिट टाइम कैसे, मैंने मेरे दोस्त को कहा कि कल हम मिलते हैं, ठीक है, पाँच बजे हमारे मिलना तय हुआ, मैं पहुंचा छः बजे, एक ही घंटा लेट हुआ था। मैं पहुंचा, उसने कहा अरे भाई कहाँ था, मैं तेरा कितनी देर से इंतज़ार कर रहा हूँ। मैंने उसे कहा कितनी देर से, तो कह रहा बहुत देर से। अरे मैंने कहा भाई कितनी देर से, बोला सर बहुत देर से। मैं कहूँ नॉनसेंस बातें कर रहा है, मैं पूछ रहा हूँ कितनी देर से, बोल रहा है बहुत देर से। उस बहुत देर को हम इंग्लिश में कैसे लिखते हैं, a long time, ठीक है, क्या लिखते हैं, ए लॉन्ग टाइम। अब ये जो ए लॉन्ग टाइम इसके पहले क्या आने वाला है, फॉर, कि हमें पता नहीं है भाई ये बहुत सारा समय कितना है, नहीं पता। तो उस टाइम को जो अपने पास स्पेसिफाई नहीं किया गया है, हमें एक पीरियड ऑफ टाइम दिया गया है, उसके पहले हम क्या लगाएंगे, सिंस। नहीं भैया फॉर, क्या लगाएंगे, फॉर। फिर बात आती है क्या, फिर बात आती है अपनी न्यूमेरल। मैंने लिखा न्यूमेरल। क्या आपको पता है न्यूमेरल क्या होते हैं? अंकों को शब्दों में लिखना, वर्ड्स में लिखना ही क्या होता है, न्यूमेरल। अब आपको न्यूमेरल के साथ कोई भी टाइम वर्ड मिल सकता है, जैसे कि टू डेज, क्या दो दिन, उसके पहले आप क्या लगाओगे, for two days, for three three years. कहानी समझ में आ रही है आपके कि आपको न्यूमेरल वर्ड मिलेंगे न्यूमेरल के साथ। जैसे मान लो मैंने टू दो को टू को मैंने ऐसे वर्ड में लिखा, थ्री को भी वर्ड्स में लिखा, तो उसके साथ कुछ टाइम वर्ड आया, उसके पहले आप क्या लगाना चाहोगे, फोर। बात आती है पॉइंट नंबर तीन की। यहाँ पे क्या होगा आपको कैलकुलेटेड क्या मिलने वाला है, कैलकुलेटेड टाइम। कैलकुलेटेड टाइम कैसे, जैसे मान लो आपको दिया मिला डिकेड, क्या मिला, डिकेड, तो डिकेड से पहले क्या आएगा, फोर डिकेड। आपको दिया मिला कोई सेंचुरी, सेंचुरी क्या होता है, सौ सालों से मिलके बनती है सेंचुरी। डिकेड होता है दशक, दस सालों से मिलके बनता है। अब दस साल क्या एक पीरियड ऑफ टाइम हो गया, कैलकुलेटेड टाइम हो गया, दस सालों को मैंने कैलकुलेट किया तो हमने बोला उसको डिकेड, तो मैंने यूज़ किया फोर। लिखा मिला सेंचुरी, सौ सालों से मिलके बनती है एक शताब्दी, तो उसके लिए मैंने यूज़ किया फिर से फोर। और इन कैटेगरी को मैंने कहा है, क्या कहा है, इन कैटेगरी को मैंने कहा है सॉरी कैलकुलेटेड टाइम। शायद आपको सिंस और फोर की कहानी समझ में आई होगी, और मैंने इस पर अलग वीडियो बनाई है, आप उस पर जाके इसके जो देखिए, अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं मतलब आप वीडियो देख रहे हो, यहाँ पे आपको आई बटन पे मिलने वाला है एक नोटिफिकेशन आएगा जिसमें मैंने आपको फोर और सिंस के यूज़ का एक प्रैक्टिस सेट करवाया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा, आप वो देख लेना। इस वीडियो में मैं आपको एग्जांपल नहीं करवा पाऊंगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और मैं इनको रफ कर देता हूँ, शायद आपने लिख लिए होंगे, स्क्रीनशॉट ले लो या पॉज करके लिख लो।
जैसे कि मैंने आपको कहा है कि मैं इसके प्रैक्टिस सेट अभी नहीं करवा पाऊंगा, कि हम इसके यूज़ मैंने सीखे तो हैं बट मैं अभी करवाना नहीं चाहता यहीं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। क्योंकि मैंने करवा ही दिए हैं तो आप क्यों ना उसी को देख ले, सही है या गलत, यहाँ पे टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है ना। अब देखिए दोस्तों, बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के हेल्पिंग वर्ब की। आपको पता था कि मैंने कंटिन्यूस के लिए वर्ब की कौन सी फॉर्म बताई थी, I N G. Perfect के लिए हमने यहाँ पे लेके आए थे थर्ड फॉर्म किसकी, याद आ रही क्या बातें? मैंने कहा था परफेक्ट में कौन सी फॉर्म आती है, थर्ड, और इसमें I N G, और इन दोनों को एक साथ हम नहीं लिख सकते, तो हमने क्या किया, इसके लिए हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म किससे उधारी मांगी, याद आ रहा है ना, किससे मांगी थी, बी की थर्ड फॉर्म लेके आए थे हम, जो क्या है, बीन। अब देखिए दोस्तों, मैंने कहा था कि हम थोड़ी बात इस पर आगे करने वाले हैं। मैंने कहा बीन के साथ हम क्या करने वाले हैं, I N G, verb की I N G form लगाने वाले हैं। और बात आती है कि अब हेल्पिंग हेल्पिंग वर्ब किसकी ले, परफेक्ट की या कंटिन्यूस की, दोनों में अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स होती है, होती है नहीं होती, होती है ना। तो देखिए दोस्तों, जैसे मैंने आपको कहा था कि जो बड़ा भाई था परफेक्ट, इसने क्या किया, कॉम्प्रोमाइज़ किया और अपनी वर्ब की थर्ड फॉर्म ना लाके किसकी वर्ब की थर्ड फॉर्म ले आया, बी की। पर इसने वहीं एक शर्त लगा दी कि ठीक है वर्ब की थर्ड फॉर्म मेरे ना आके आप बीन का यूज कर सकते हो, पर जो हेल्पिंग वर्ब है वो किसकी रहने वाली है, ऑलवेज परफेक्ट की। तो इसके पहले हम क्या यूज करेंगे, हैज प्लस सॉरी हैज या हैव लगा के हम साथ में बीन लगाएंगे और साथ में I N G form लगा देंगे, और लास्ट में अपना क्या आने वाला है, यूज ऑफ सिंस और फॉर काम आने वाला है। ठीक है, मैंने ये स्ट्रक्चर नहीं लिखा है, मैंने बस इतना बताया हेल्पिंग वर्ब और ये सब कहाँ काम आने वाली है। शायद मैंने आपको बताया था हैज़ का यूज़ कहाँ होता है सिंगुलर के साथ, और I have का यूज़ कहाँ होता है प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। हैज़ का यूज़ सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, हैव का यूज़ प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। ठीक है दोस्तों, और इस बारी आई कहाँ आने वाला है, प्लूरल में, और वाज वर में हमने देखा था आई था सिंगुलर में। ठीक है, इस पर जो डाउट्स हैं वो मैं आपको अलग वीडियो बना के क्लियर कर दूंगा। अब देखिए एग्जाम्पल बनाते हैं हम, Ravi has been waiting for, example देखना, Ravi has been waiting here, यहाँ पे सिंस या फिर for, Ravi has been waiting for two hours, मैंने लिखा टू आवर्स। क्या आपको न्यूमेरल के साथ कोई टाइम वर्ड मिला है तो क्या आप सिंस का यूज़ करोगे? नहीं, तो क्या आने वाला है, फोर। तो सेंटेंस क्या बना, Ravi has been waiting here for two hours. देखिए हमने हैज़ का यूज़ किया, बीन लेके आना था बीन लेके आए, वर्ब की I N G form भी आई, फिर सिंस और फोर में से हमने फोर को चूज़ किया क्योंकि हमारे साथ जो टाइम बताने वाले शब्द थे वो क्या थे, फोर के लिए सुटेबल थे। अब नेगेटिव बनाते हैं, Ravi has not been waiting here for three four three hours या फिर टू आवर्स, कोई कोई ज़्यादा अपने फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। अगर आप इंटेरोगेटिव आप इसका बना ही सकते हो, has Ravi been waiting here, क्या बनाओगे, हैज़ को आप पहले ले आओगे, has Ravi been waiting here for three days. कहानी आपको समझ में आई है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए फिर अगले tense की बात कर लेते हैं। यहाँ मैं आपको रफ कर देता हूँ। अगला tense कौन सा है अपना, अगला tense कौन सा है? हाँ दोस्तों बताइए कौन सा tense है? Past perfect. कहानी सेम है, परफेक्ट के लिए हम बीन का यूज़ करेंगे, बीन का यूज़ करेंगे, कंटिन्यूस के लिए वर्ब की I N G form आएगी, डॉट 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 लास्ट में सिंस और फोर में से कुछ उठाना पड़ेगा हमें, उसके बाद टाइम दिया आएगा, और बीन से पहले इस बारी हैज़ have ना के क्या आएगा, हैड, क्योंकि बात किसकी हो रही है, पास्ट की। बात समझ में आ रही है, क्योंकि पास्ट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, हैड, तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है सर, उसी को कन्वर्ट कर दे, Ravi had been waiting here since last Sunday. क्या है, जो रवि है लास्ट संडे से वेट कर रहा था। बात समझ में आई है क्या आपके, या कोई कंफ्यूजन है? कोई कंफ्यूजन नहीं है। आप इसको नेगेटिव भी बना सकते हैं और इंटेरोगेटिव भी बना सकते हैं, उस पर हम अभी टाइम ज़ाया नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगले वाले एक और tense की बात कर लेते हैं जल्दी से। एक और tense है, वो कौन सा है, शायद आपको याद आ रहा है, कौन सा रह गया था, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। और आपको पता ही है कि इन दोनों के लिए सेम बात रहने वाली है। फ्यूचर परफेक्ट के लिए आप क्या यूज़ करते थे, विल या सेल, और इनके साथ क्या आता था, हैव. कहीं कंफ्यूजन नहीं है। आप इसके लिए क्या यूज़ करोगे, विल या shall plus have plus been plus verb की I N G form plus since या फॉर। आ, कुछ गड़बड़ हुई, शायद आपको अब याद आ रहा है कुछ पहले का पढ़ा हुआ, और वो पढ़ा हुआ क्या है कि हम फ्यूचर में क्या यूज़ नहीं करते, सिंस का यूज़ नहीं करते, और इसकी जगह हम क्या लेके आते हैं, फ्रॉम। और इस कहानी को मैं आपको बहुत तसल्ली से समझाऊंगा, क्यों, क्या कहानी क्या है कि फ्यूचर में हम सिंस का यूज़ क्यों नहीं करते। पास्ट में हमने सिंस का यूज़ किया, प्रेजेंट में हमने सिंस का यूज़ किया, क्या बताने के लिए, स्पेसिफिक टाइम बताने के लिए, ठीक है। और अब फ्यूचर में क्या होने वाला है, उसी सिंस को हटा के हम किसका यूज़ करेंगे, फ्रॉम का। देखिए आपको एग्जाम्पल एग्जाम्पल बता रहा हूँ एक मैं, Kiran Kiran will have been living in Austria, क्या लिखा मैंने, Karan will have been living in Austria since two thousand thirty. देखिए दोस्तों कहानी में कहाँ गड़बड़ हुई, क्या आप पता कर पा रहे हो? Kiran will have been living in Austria, Australia नहीं है सर, ये ऑस्ट्रिया है। अब आपको पता लगा कि सर इसमें जो सिंस के बाद टाइम मिलता है स्पेसिफिक तो टाइम है, पर समय किसका नहीं है, पास्ट का और प्रेजेंट का नहीं है, किसका समय है, फ्यूचर का। तो आप इसको काट के क्या यूज करोगे, फ्रॉम। कहानी आपको समझ में आई होगी। करण जो किरण है वो दो हज़ार तीस से दो हज़ार तीस से कहाँ रह रही होगी, ऑस्ट्रिया में। यहाँ तक आपको कहानी समझ में आई होगी। और यहाँ तक आज हम करने वाले हैं बस इतनी ही बात कि हमने तीनों tense कवर कर लिए बचे हुए, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस को, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस को, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस को। और जो बात मैंने कही है कि जो use of since and for है, उसके मैंने मेथड तो यहाँ से कंसेप्ट तो मैंने यहाँ क्लियर कर दिया है, और मैंने कहा था उसकी वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक होगी, किन की, उनके प्रैक्टिस सेट की। और आज तक के लिए इतना काफ़ी है। कल आप यहाँ अगर आएँ साढ़े सात बजे अपनी क्लासेस, हर शाम साढ़े सात बजे अपनी क्लासेस आती है, और आप उसको देखने के लिए अपना नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। और जब कल आप उन वीडियोस को देखें तो पहले वाले वीडियोस को प्लीज़ यहाँ तक आप पढ़ के आना, ताकि आज आज से हम आगे अपने लेवल को अप कर सकें। यहाँ तक अपना बेसिक tense कंप्लीट हो गया है, जो Making of helping verbs थी वो हमने कंप्लीट कर ली, और साथ साथ हमने will shall का यूज़ भी देख लिया, सिंस फॉर का यूज़ भी देख लिया। अब कहानी हम बढ़ चढ़ के बात करने वाले हैं। यहाँ तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Keep supporting, keep liking, keep commenting, keep subscribing. धन्यवाद दोस्तों।